नमस्कार, आदाब और NewsClick में आपका स्वागत है। आज दोपहर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की कि भारत ने एक एंटी सैटेलाइट मिशन चलाया जिसमें एक लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट को मार गिराया गया। इस बात पे चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है डिफेंस एनालिस्ट डी रघुनन्दन। तो रघु, सबसे पहले आप क्या इस बात को साफ कर सकते हैं कि ये किस प्रकार का सैटेलाइट था जो गिराया गया है? क्योंकि मोदी जी ने अपने भाषण में कहा कि ये एक परीक्षा थी और एक टेस्ट सैटेलाइट टेस्ट था जिसमें यह सैटेलाइट गिराया गया, पर कई मीडिया आउटलेट्स ने कहा है कि ये एक स्पाई सैटेलाइट था, इसका भारत पे बुरी नज़र थी। तो किस प्रकार का सैटेलाइट था ये?
देखिए, ये तो स्पष्ट होना चाहिए किसी को भी कि हालांकि किसी भी Anti-satellite missile का लक्ष्य ये होता है कि अगर कोई दुश्मन का कोई सैटेलाइट हो और उसको गिराना हो तो किस प्रकार का यंत्र आपके हाथ में होना चाहिए, उसका एक डेमोन्स्ट्रेशन है ये। तो ऐसा अस्त्र इंडिया ने डेवलप किया है और डेवलप करने के बाद किसी दूसरे देश के सैटेलाइट के ऊपर तो टेस्ट नहीं करेंगे, वो तो सीधा युद्ध हो गया। तो ये तो अपने ही कोई उपग्रह होगा जिसने अपनी ज़िंदगी या यूज़फुल ज़िंदगी जिसे कहते हैं वो ख़त्म हो गया हो और जो अभी कुछ काम नहीं कर रहा है पर अभी भी अंतरिक्ष में घूम रहा है, उसको मार गिराया होगा ताकि ये टेस्ट सफल आ, साबित कर पाए।
और इसको ऐसे दिखाया जा रहा है कि एक बहुत ही बड़ी सिद्धि है जो भारत ने प्राप्त करी है, तो कितना मुश्किल होता है ऐसा ऑपरेशन करना?
देखिए, मुश्किल तो है और ये उपलब्धि बड़ी उपलब्धि है। भारत एक जो है चौथा देश होगा जिसके हाथ में ये उपलब्धि है, अमेरिका, रूस और चीन के बाद। पर उसके साथ साथ हमें ये भी देखना है कि अंतरिक्ष में भेजने वाले रॉकेट या दूसरे मिसाइल को गिराने वाले मिसाइल को बनाने की क्षमता भी केवल पाँच या छः देश के पास है। तो ये क्षमता जो है वो उसी आधार की क्षमता है जो अन्य, अगर आपके पास मिसाइल भेजने का, रॉकेट भेजने का, चंद्र तक या मंगल तक जो हमने भेजा है वहाँ तक की अगर क्षमता है तो ये भी क्षमता उसके बराबर का है। भारत ने भी दूसरे मिसाइल के खिलाफ मिसाइल बनाना ये भी किया है हमने, एंटी मिसाइल प्रोग्राम्स। तो ये उसी प्रकार का है। और जहाँ तक खबर है कि ये 300 किलोमीटर की ऊंचाई पे की है। हमारे जितने अग्नि के मिसाइल हैं वो भी तकरीबन 300 किलोमीटर की ऊंचाई पे अंतरिक्ष में जाते हैं। और तो ये वही मेरे ख्याल से उसी परिवार का रॉकेट होगा। पर इसके साथ रॉकेट के अलावा आपको गाइडेंस सिस्टम चाहिए जो टारगेट को ढूंढे, फिर उसको टारगेट करे और इसको मार गिराए। ये सब मेरे ख्याल से भारत ने कई सालों के अनुभव के बाद डेवलप करके अभी ये टेस्ट किया है।
और इसको ऐसे भी दिखाया जा रहा है कि ये भाजपा सरकार का अचीवमेंट है, जबकि भारत का जो एंटी सैटेलाइट प्रोग्राम है वो यूपीए के दौरान ही चालू कर दिया गया था। 2012 में Dr Vijay Kuar जो तब के DRDO के चीफ थे, उन्होंने कहा था कि अग्नि फाइव के लॉन्च के बाद अब भारत के पास पूरी क्षमता है एंटी सैटेलाइट मिशन चलाने की। तो ये इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, इसमें प्रधानमंत्री मोदी जी की किस्मत अच्छी रही है कि मंगलयान का लॉन्च भी हुआ था कुछ साल पहले और उन्होंने अपने वक्तव्य में अपने जो अनाउंसमेंट किया था उसमें कहीं नहीं दिखाया कि ये पिछले सरकारों का भी इसमें योगदान है। और अब की बार भी उन्होंने ऐसे कुछ नहीं कहा कि ये पहले से चला आ रहा है प्रोग्राम, हमारे वैज्ञानिक इस पे कई सालों से लगे हुए हैं। भारत ने इस प्रोग्राम को 2007 में शुरू किया था, जबकि चीन ने पहला अपना एक ऐसा टेस्ट किया था, एक सैटेलाइट को मार गिराया। तो भारत में इसके बारे में काफ़ी चिंता थी और उस टाइम के सरकार, जो यूपीए की सरकार है, उन्होंने तय किया था कि हम भी ऐसा एक प्रोग्राम शुरू करेंगे और इसकी घोषणा औपचारिक रूप से 2010 में किया था, जब VK Saraswat, जिनका आपने जिक्र किया, वो इस प्रोग्राम के इंचार्ज थे और आजकल वो नीति आयोग में हैं। तो वही VK Saraswat हैं जो उस टाइम पे यूपीए सरकार के साथ जुड़े हुए थे और आज भाजपा सरकार के साथ जुड़े हुए। तो वो तो अच्छी तरह जानते हैं कि ये कब शुरू हुआ और कहाँ हुआ। तो मेरे ख्याल से तो ये अच्छी बात रहती कि अगर प्रधानमंत्री ने इसरो के और हमारे अन्य वैज्ञानिकों के 10 साल से लगातार किया गया परिश्रम को उन्होंने एक्नॉलेज किया होता, ना कि ऐसा दिखे कि हमने परसों शुरू किया था प्रोग्राम और आज सफल हो गए।
और अंतर्राष्ट्रीय कानून की बात की जाए अगर, तो इस ऑपरेशन का अंतर्राष्ट्रीय कानून पे क्या असर होगा?
फ़िलहाल अभी तक इस पे कोई कानून नहीं है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। हालांकि जितने बड़े देश हैं जिनके पास अंतरिक्ष में भेजने की क्षमता है, वो इस कोशिश में थे कई सालों से कि कुछ कानून बनाया जाए जिसके अंतर्गत जैसे अणुशक्ति के टेस्ट हैं जिसमें केवल पांच देशों की क्षमता की मान्यता है और भारत को या पाकिस्तान को या इजराइल की जो क्षमता है उसके लिए लीगल कोई आ, मान्यता नहीं है। आ, इसका तो वैसे ही अंतरिक्ष में वो कोशिश कर रहे थे कि आइंदा से कोई एंटी सैटेलाइट वेपन ना किया जाए। आ, किस्मत अच्छी है, भारत ने यह टेस्ट किया है, तो अभी तक कोई ऐसा कानून हमने तोड़ा नहीं है, नहीं तो उसके अपने फिर डेवलपमेंट्स वगैरह आगे बढ़ते। दूसरी बात यह है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे कि अगर आपने सैटेलाइट को मार गिराया तो वो चुकनाचूर हो जाएगा और उसके हज़ार दो हज़ार टुकड़े वो भी अंतरिक्ष में घूमते रहेंगे। तो चीन ने जब 2007 में अपने सैटेलाइट को गिराया तो दो ढाई हज़ार पीस तकरीबन अंतरिक्ष में घूम रहे थे और वो ख़तरे की बात है, दूसरे सैटेलाइट को चोट लग सकता है। और पिछले चीन के टेस्ट में एक रूसी सैटेलाइट को कहा जाता है कि शायद इसके वजह से उस वो दुर्घटनाग्रस्त भी हुआ। तो भारत को, बाकी देशों को और अपने भी जो तौर तरीके हैं उसको ऐसे करना पड़ेगा कि अगर ऐसे टुकड़े हों स्पेस में तो उनकी या तो सफाई हो या टुकड़े इतने छोटे हों कि वो वापस एटमॉस्फेयर में आके जल के राख बन जाएं, क्योंकि जितना स्पेस में ऐसे टुकड़े घूमते रहेंगे तो बाकी उपग्रहों के लिए ये खतरा आ, का मामला है। और आखिरी बात यह है कि जितने बड़े आ, स्पेस के पावर्स हैं आ, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये अभी तक आ, सब देशों का एक कमिटमेंट है इसके बारे में कि अंतरिक्ष को हम मिलिट्री पर्पस के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो भारत को मेरे ख्याल से अन्य देशों को एक आश्वासन दिलाना चाहिए, जो प्रधानमंत्री मोदी के स्टेटमेंट में तो था, पर हमें उनको आश्वासन दिलवाना चाहिए कि भारत इस प्रकार का कोई एम्बिशन या विचार नहीं रखता है। और मैं इसको इसलिए ज़ोर दे रहा हूँ कि जोश में आके शायद भाजपा के कई प्रवक्ताओं ने काफ़ी एक ताकतवर देश होने के नाते दुश्मन के खिलाफ हमारी ताकत को दिखाने वाले इस प्रकार के बयान दिए जो मेरे ख्याल से हमें नहीं करना चाहिए।
तो शुक्रिया रघु आज हमसे बातचीत करने के लिए और न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।